नमशकार प्रीमित्रों आप सभी का हमारी चैनल ब्यूटिफल वर्ड में हारदिक स्वागत है आज की इस वीडियो में हम जानकारी लेकर आए हैं कि यदि कोई व्यक्ति सपनी में इंद्रधनुश यानि के रेन्बो देखता है तो यह सपना व्यक्ति को किस बात का संकित देता है वीडियो को आगे शुरू करने से पहले मेरी आप सभी लोगों से रेक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें और अपने सपनों का बिल्कुल सही मतलब जानने के लिए इस चैनल को सब्स्क्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें हमारी द्वारा देखे गए सपने वर्तमान समय की हमारी मानसिक इस्थिती को दर्शाते हैं और इसके साथ ही हमें हमारे आने वाले भविश्य के बारे में शुब और अशुब संकित देते हैं अपने सपनों के पीछे छुपे हुए संकेतों को समझ कर, हम अपने आने वाले भविश्य के बारे में काफी हद तक बिल्कुल सही अनुमान लगा सकते हैं। जैसे कि यदि कोई व्यक्ति सपने में अगर इंद्र धनुष को देखता है, तो स्वपन सास्तर के अनुसार यह सपना व्यक्ति के जीवन में बहुत सारी खुशियों के आगमन का संकेत देता है। जाहे कि आपको आपके प्रयास में आपकी नौकरी की तलास में जल्दी ही सपलता प्राप्त होने वाली है। यह सपना देखने वाला व्यक्ति अपने भौतिक जीवन या सांसारिक जीवन में तो सफलता प्राप्त करता ही है, साथ ही व्यक्ति की आध्यात्मिक उन्नती भी होती है। यह सपना किसी सुभ सूचना की प्राप्ति का भी संकेत देता है। आविवाहित लोगों को यह सपना संकित देता है कि आने वाले समय में उन्हें एक योग्य जीवन साथी की प्राप्ती होगी और यदि कोई विवाहित व्यक्ति यह सपना देखता है तो उनके अच्छे सुख में जीवन का यह सपना संकित देता है तो इस प्रकार सपने में इंद्र धनुष का दिखना व्यक्ति को शुब फल देने वाला सपना होता है यह सपना देखने के बाद व्यक्ति को चाहिए कि व्यक्ति नियमित रूप से सूर्य देव को जल जड़ाई ऐसा करने से इस सपने के और भी शुब लाब प्राप्त होते हैं और इस सपने के शुब फल व्यक्ति को जलदी प्राप्त होते हैं उमीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अपने सपनों का बिलकुल सही मतलब जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यदि आपका कोई ऐसा सपना है जिसका मतलब आप जानना चाहते हैं तो आप अपना सपना हमारी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं हम वीडियो के माध्यम से आपको आपके सपनी का मतलब बताने की पूरी कोशिश करेंगे धन्यवाद